Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और अभी अभी आपने इलेक्शन कमीशन का प्रेस कॉन्फ्रेंस देखा होगा, उसमें जो लोकसभा की जनरल इलेक्शन डेट है वो यहाँ पे डिक्लेयर कर दी है। तो आपको पता है, आप ये सब सारी डेट देख लीजिए। और यहाँ पे ना काफ़ी सारे स्टूडेंट्स यहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि RBI और SEBI की जो exams dates है या नोटिफिकेशन डेट्स है उसमें कुछ फ़र्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा, उसके उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले ये देख लीजिए, इसके बारे में भी एक क्वेश्चन आ सकता है, जीए का क्वेश्चन है ये। इंडिया में कितने मेल वोटर्स हैं, फीमेल वोटर्स कितने हैं, जिनका एज 85 से ऊपर वो कितने लोग हैं, ट्रांसजेंडर कितने हैं, यंग वोटर्स कितने हैं, उसके बाद जिनका एज 100 से ज़्यादा हो गया, ऐसे देखो 2 लाख से ज़्यादा लोग हैं, उसके बाद फर्स्ट टाइम वोटर्स कितने हैं, कितने लोग जॉब करने वाले हैं, फिजिकल हैंडीकैप लोग कितने हैं। तो ये आपके एग्जाम पर्पज़ के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। तो ये 7 फेजेस में होगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके स्टेट्स में कौन कितने फेजेस में होने वाले। तो यहाँ पे ये है, तो ये मैंने जो अंडरलाइन किया हुआ है पिंक कलर में, वो जो स्टेट्स है वो थोड़े से सेंसिटिव स्टेट्स है, बड़े स्टेट है, वहाँ पर, अ, 7 के 7 फेजेस में यहाँ पर इलेक्शन वोट होगा। क्योंकि आपको पता है सीआरपीएफ के जो पुलिस होते हैं वो यहाँ पे, अ, डिप्लॉय किए जाते हैं, क्योंकि कुछ कुछ जगह पे सेंसिटिव एरिया हो सकता है, ठीक है। तो अभी देखो उन्होंने SEBI ने तो अभी शॉर्ट नोटिफिकेशन किया, और मुझे लगता है कि क्या है, देखो इलेक्-, जो रेगुलर रिक्वायर, रिक्रूटमेंट है ना, उसका और इलेक्शन का कोई रिलेशन नहीं होता है, क्योंकि वो पहले से ही होता है। लेकिन SEBI ने एक थोड़ा सा ये प्रिकॉशन लिया है, पहले ही एक शॉर्ट नोटिफिकेशन रिलीज किया है और उसमें उन्होंने बताया कि थर्टीन अप्रैल को हम फुल कर लेंगे, क्योंकि यहाँ पे पता है ना आपको कुछ भी कोई भी कोर्ट केस कर देता है, इसलिए ये क्या है प्रिकॉशन है SEBI की तरफ से। मुझे लगता है अगर थर्टीन अप्रैल को अगर वो नोटिफिकेशन रिलीज करते हैं, ठीक है, तो इसके हिसाब से मुझे लगता है, क्योंकि ये जो 15 डेट है फिफ्टींथ जून, ये RBI Grade B phase 1 के लिए एक्सपेक्टेड डेट है जो अभी बुक किया हुआ है, ठीक है। वो चेंज हो सकता है, आपको पता है नंबर ऑफ, uh, कुछ भी आ सकता है आगे पीछे, तो इसलिए वो टेंटेटिव एक रहता है कि जैसे चेंज हो जाएगा मैं आपको यहाँ पे बता दूंगा। तो ये मोस्टली मुझे लगता है SEBI का भी एग्जाम है वो जून में हो सकता है, 8-9 के आसपास हो सकता है, या आपका ट्वेंटी थर्ड को हो सकता है। तो ये मेरा गेस है, ये एक्चुअली उन्होंने बुकिंग किया ही नहीं, इसलिए ये गेस है, ठीक है, क्योंकि 13 अप्रैल को वो पूरा नोटिफिकेशन जो है वो रिलीज करेंगे। तो अभी ये टेंटेटिव डेट्स है, आप सबको पता होगा, ये टेंटेटिव है, ये चेंज हो सकता है, लेकिन आप अभी इसके हिसाब से, अ, प्रिपरेशन करना स्टार्ट कीजिए। अभी देखो RBI Grade B का नोटिफिकेशन नहीं आया है, जैसे अभी आपको पता है मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट लागू हो गया है, लेकिन RBI का जो रिक्रूटमेंट एवरी ईयर करते हैं इसलिए उसको लागू नहीं होगा। और उन्होंने, अ, मैंने एक जगह पे देखा था, उन्होंने लिखा है कि जो स्टेट पीसीएस की एग्जाम होती है, यूपीएससी की एग्जाम्स होती है, उसके लिए model code of conduct apply नहीं होता है। अगर बहुत बड़े लेवल पे कोई गवर्नमेंट फर्स्ट टाइम अनाउंस कर रहा है कि हम 50,000 का रिक्रूटमेंट करेंगे, तो वो इलेक्शन में वोटर्स को इन्फ्लुएंस करने के लिए लिया जाता है। लेकिन ये क्या है, रेगुलर एक्सरसाइज है, इसलिए मुझे नहीं लगता इसमें कोई ज़्यादा चेंजेस होने वाला है। तो अभी आप ये वीडियो बनाने का यही पर्पज़ है कि अदरवाइज ना लोग इसके बारे में बस डिस्कस करते रहते हैं, डिस्कस करते रहते, टाइम पास करते रहते। ऐसा बिल्कुल नहीं है। मैंने मेरा एक्सपेक्टेड डेट जो है वो यहाँ पे बता दिया है। अभी आपको फुल फ्लेजली यहाँ पे पढ़ाई के लिए लग जाना है। एक्चुअली पहले से लग जाना चाहिए था, यह रिवीजन का टाइम था, लेकिन अगर आपने अब तक नहीं किया है तो this is also right time to start your preparation. कोई क्वेरी है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिए। Thanks for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.